हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी की तरफ से आई हुई वैकेंसी के बारे में बात करेंगे, जिसमें दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन का नाम Bhabha atomic energy research centre है। दोस्तों, इसकी नोटिफिकेशन की डेट या इसके फॉर्म को सबमिट करने की ओपनिंग डेट 15 दिसंबर 2020 की रखी गई है एंड इसके फॉर्म को सबमिट करने की क्लोजिंग डेट 31 जनवरी 2021 की रखी गई है दोस्तों। तो चलिए इसमें देख लेते हैं कि इसमें कितनी पोस्ट के लिए वैकेंसीज आई हुई हैं एंड किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज रखी गई हैं। तो दोस्तों, इसमें static and dry times category first के लिए टोटल 50 वैकेंसीज आई हुई हैं दोस्तों, जिसमें से एससी के लिए तीन, एसटी के लिए आठ, ओबीसी के लिए चौदह, ईडब्ल्यूएस के लिए दो एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए तेईस वैकेंसीज रखी गई हैं। जिसमें से दोस्तों इसमें कैटेगरी वाइज भी वैकेंसीज को यहाँ पे रखा गया है। तो इसमें मैकेनिकल की पोस्ट के लिए टोटल तेरह वैकेंसीज आई हुई हैं दोस्तों, जिसमें से एससी के लिए एक, एसटी के लिए दो, ओबीसी के लिए तीन, ईडब्ल्यूएस के लिए एक एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए छः वैकेंसीज रखी गई हैं। एंड दोस्तों, इसमें qualification diploma in mechanical engineering के कैंडिडेट eligible हैं। दोस्तों, इसकी अगली वैकेंसी इलेक्ट्रिकल के लिए है, जिसके लिए एससी के लिए एक, ओबीसी के लिए दो एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए तीन वैकेंसीज रखी गई हैं दोस्तों। टोटल इसमें छः वैकेंसीज आई हुई हैं। दोस्तों, इसमें qualification diploma in electrical के इंजीनियरिंग के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसमें अगली वैकेंसी है केमिकल के लिए, जिसके लिए सात वैकेंसीज आई हुई हैं। इसमें से एससी के लिए एक, ओबीसी के लिए दो एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए चार वैकेंसीज रखी गई हैं। दोस्तों, इसमें qualification diploma in chemical engineering के कैंडिडेट eligible हैं। इसमें अगली पोस्ट है दोस्तों सिविल के लिए, जिसके लिए टोटल तेरह वैकेंसीज आई हुई हैं। इसमें से एससी के लिए दो, एसटी के लिए दो, ओबीसी के लिए तीन, ईडब्ल्यूएस के लिए एक एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए पाँच वैकेंसीज रखी गई हैं। दोस्तों, इसमें Diploma इन सिविल इंजीनियरिंग के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें अगली पोस्ट है इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, जिसके लिए तीन वैकेंसीज आई हुई हैं दोस्तों, जो कि एक ओबीसी के लिए रखी गई हैं एंड दो यूआर के कैंडिडेट के लिए रखी गई हैं। दोस्तों, इसमें qualification diploma in electronics, electronics and communication engineering के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इसकी अगली वैकेंसी है इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए, जिसके लिए चार वैकेंसीज आई हुई हैं। इसमें एससी के लिए एक एंड ओबीसी के लिए दो एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए एक वैकेंसी रखी गई है। दोस्तों, इसमें qualification diploma in electronics instrumentation and instrumentation engineering and instrumentation technology and instrumentation and control engineering के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं।
दोस्तों, इसमें अगली vacancy है केमिस्ट्री के लिए, जिसके लिए चार वैकेंसीज आई हुई हैं। तो जिसमें से दोस्तों इसमें एस टी के लिए एक है एंड ओबीसी के लिए एक एंड you are के कैंडिडेट के लिए दो vacancy रखी गई हैं। दोस्तों, इसमें qualification BSc in minimum sixty percent grade marks chemistry chemistry के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। साथ में दोस्तों यहाँ पे principal and physics and mathematics के कैंडिडेट भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें अगला डिपार्टमेंट है Stipendiary Trainee कैटेगरी सेकंड के लिए, जिसके लिए टोटल 106 वैकेंसीज आई हुई हैं दोस्तों, जिसमें से एससी के कैंडिडेट के लिए एक, एसटी के लिए आठ, ओबीसी के लिए उनतीस, ईडब्ल्यूएस के लिए सात एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए इकसठ वैकेंसीज रखी गई हैं। तो दोस्तों, इसमें चलिए देखते हैं कि कितनी पोस्ट के लिए वैकेंसीज आई हुई हैं एंड कितनी पोस्ट किस कैटेगरी कैंडिडेट के लिए रखी गई हैं। तो दोस्तों, इसमें पहली vacancy है प्लांट ऑपरेटर के लिए, जिसके लिए पंद्रह वैकेंसीज आई हुई हैं, जिसमें से एसटी के लिए तीन, ओबीसी के लिए दो एंड ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट के लिए तीन एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए सात वैकेंसीज रखी गई हैं। दोस्तों, इसमें qualification की बात करें तो इसमें SSC in science stream with physics, chemistry and mathematics candidate इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। एंड इसमें अगली vacancy है एसी मैकेनिक के लिए, तो जिसके लिए एक vacancy रखी गई है दोस्तों, जो कि ओबीसी के कैंडिडेट के लिए है। एंड इसमें qualification SSC with minimum sixty percent grade marks के कैंडिडेट इस फॉर्म को सबमिट करने के लिए eligible है दोस्तों। साथ में यहाँ पे certificate in AC mechanic, fitter, welder, electrical, electronics mechanic and machinist, instrumentation mechanic के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें फ़िल्टर के लिए पैंतालीस वैकेंसीज आई हुई हैं, जिसमें से एससी के लिए चार, ओबीसी के लिए बारह, ईडब्ल्यूएस के लिए चार एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए पच्चीस वैकेंसीज रखी गई हैं। वेल्डर के लिए यहाँ पे पाँच vacancy आई हुई है दोस्तों, जिसमें से ओबीसी के लिए दो एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए तीन वैकेंसीज रखी गई हैं। इलेक्ट्रिकल के लिए यहाँ पे छः vacancy आई हुई है दोस्तों, जिसमें से एससी एसटी के लिए एक, ओबीसी के लिए दो एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए तीन वैकेंसीज रखी गई हैं। दोस्तों, यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के लिए ग्यारह vacancy आई हुई हैं, जिसमें से ओबीसी के लिए चार एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए सात वैकेंसीज रखी गई हैं। दोस्तों, यहाँ पे मैकेनिस्ट के लिए तीन vacancy आई हुई हैं, जिसमें से ओबीसी के लिए यहाँ पे एक vacancy रखी गई है एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए दो वैकेंसीज रखी गई हैं। यहाँ पे दोस्तों इंस्ट्रूमेंटेशन मैकेनिस्ट के लिए यहाँ पे तेरह वैकेंसीज आई हुई हैं, जिसमें से ओबीसी के लिए पाँच एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए आठ वैकेंसीज रखी गई हैं। दोस्तों, यहाँ पे वेल्डर के लिए एक vacancy आई हुई है, जो कि यूआर के कैंडिडेट के लिए रखी गई है। यहाँ पे मैकेनिक डीजल के लिए तीन vacancy है दोस्तों, जो कि यूआर के कैंडिडेट के लिए रखी गई है। एंड मैकेनिस्ट ग्राइंडर के लिए यहाँ पे दो vacancy आई हुई हैं, जो कि यूआर के कैंडिडेट के लिए रखी गई हैं दोस्तों। एंड लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए एक vacancy आई हुई है दोस्तों, जो कि एससी के कैंडिडेट के लिए रखी गई है। दोस्तों, इसकी qualification यहाँ पे H S C in science stream with physics, chemistry and mathematics subject के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। साथ में यहाँ पे S S C with science and math minimum sixty percent grade marks के कैंडिडेट इस फॉर्म को सबमिट करने के लिए eligible हैं। साथ में इसमें एन टी सी अब टू ईयर ड्यूरेशन के कैंडिडेट भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इसके फॉर्म को सबमिट करने की लास्ट डेट यहाँ पे इकतीस जनवरी 2021 की दी गई है। दोस्तों, बात करें इसमें एज लिमिट की, तो इसमें कैटेगरी फ़र्स्ट के लिए मिनिमम 18 साल एंड मैक्सिमम 24 साल की एज लिमिट दी गई है एंड कैटेगरी सेकंड के लिए मिनिमम 18 साल एंड मैक्सिमम 22 साल की एज लिमिट यहाँ पे निर्धारित की गई है दोस्तों। दोस्तों, यहाँ पे बात करें अपर एज लिमिट की, तो इसमें रिलैक्सेबल एज यहाँ पे पाँच साल की रखी गई है एस सी एस टी के कैंडिडेट के लिए। एंड दोस्तों, यहाँ पे ड्यूरेशन के समय की बात करें कि इसमें ड्यूरेशन का समय कितना दिया गया है, तो इसमें दो साल का ट्रेनिंग पीरियड दिया गया है दोस्तों। एंड यहाँ पे फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो इसमें मिनिमम हाइट यहाँ पे 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए एंड मिनिमम वेट यहाँ पे 45.5 केजी का होना चाहिए। दोस्तों, अब बात करते हैं यहाँ पे salary पैकेज की, तो दोस्तों यहाँ पे ट्रेनिंग के समय कैंडिडेट का salary फ़र्स्ट ईयर यहाँ पे कैटेगरी फ़र्स्ट के लिए सोलह हज़ार एंड सेकंड ईयर अठारह हज़ार की salary रखी गई है एंड कैटेगरी सेकंड के लिए फ़र्स्ट ईयर यहाँ पे दस हज़ार पाँच सौ एंड सेकंड ईयर बारह हज़ार पाँच सौ की पर मंथ की salary निर्धारित की गई है। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं कि ट्रेनिंग ख़त्म होने के बाद पर मंथ कैंडिडेट को कितनी salary दी जानी है। तो इसमें कैटेगरी फ़र्स्ट के कैंडिडेट के लिए लेवल साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए यहाँ पे चौवालीस हज़ार नौ सौ की पर मंथ की salary रखी गई है दोस्तों। एंड कैटेगरी सेकंड के लिए टेक्निकल बी के लिए यहाँ पे इक्कीस हज़ार सात सौ की एंड टेक्निकल सी के लिए पच्चीस हज़ार पाँच सौ की पर मंथ की salary दी गई है। चलिए दोस्तों, अब देख लेते हैं कि आप इसके फॉर्म को कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप अपने फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। साथ में आपको नोटिफिकेशन की लिंक भी मिल जाएगी, जिसके थ्रू आप इस vacancy के बारे में सारी डिटेल ले सकते हैं। दोस्तों, आप इसके फॉर्म को 15 दिसंबर 2020 से 31 जनवरी 2021 तक इसके फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी की, कि इसमें एप्लीकेशन फ़ी कितनी ली जा रही है। तो इसमें कैटेगरी फ़र्स्ट के कैंडिडेट से यहाँ पे एक सौ पचास यानी कि डेढ़ सौ रुपये की एप्लीकेशन फ़ी ली जा रही है दोस्तों। And S C S T P W D and women's candidate से कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं ली जा रही है। एंड कैटेगरी सेकंड के लिए दोस्तों यहाँ पे सौ रुपये की एप्लीकेशन फ़ी ली जा रही है। इसमें S T P W D and E ex serviceman के कैंडिडेट एंड वुमेंस कैंडिडेट से कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं ली जा रही है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching and listening.